हैलो दोस्तो आपने अभी तक दुनिया की बहुत सी खतरनाक जगह देखी होंगी लेकिन क्या आपको पता है वारत जब से खतरनाक जगह कोंसी है जाहन जाना सबके बसकी बात नहीं है तो चलिए अगर आप दिल से सासी हैं तो तैयार हो जाईए उन जगह के बारे में जानने के लिए चो आपके travel के experience को next level पर ले जाएंगे तो चलिए नमबर वन पे तामिल नाडू के कोली हिल रोड के बारे में जानते हैं दोस्तो बेसिकली यह रोड है और इस मार्ग पर वाहन चलाते समय सावधाने बरतने पड़ती है और वो भी बहुत जादा क्योंकि यह एक सत्तर मोडो वाला एक सड़क है और इस सड़क के आसपास एक ट्रामनी कहानी भी कही रहती है यह रहस्य में जील आपको उत्राखंड के चमोली जिले के अंदरूनी हिस्से में देखने को मिलेगी यह उत्राखंड के सबसे फेमस लेक में से एक है लेकिन यह सलाहती जाती है कि यात्रा के लिए निकलने से पहरे आप खुद को ठीक से त्यार कर लें त्यार करने का मतलब समझ रहे हो ना अपने सारे एक्विमेंट जो सुरक्षा के लिए होते हैं उसको साथ में रख लें क्योंकि यह रास्ता खाफी घने जंगलों से भरा हुआ है अब आपके मने में हैं सवाल उड़ता होगा कि यह डेबिड डेल्स के लिए क्यों है खैर गरम दिनों में इस जिल से सैक्ड़ उमानों के कंकाल निकलते है जिसे एक कंकाल जिल के रूप में भी जाना जाता है तो अगर आप भी यहां जाने के बारे में सोच रहे हो तो थोड़ा ख्याल रखिएगा तो चलिए अब जानते हैं लोकेशन नमबर थरी जिसके बारे में शायद आप भी थोड़ा बहुत जानते होंगे तो बिसिकली यह है लोकेशन है राजस्थान का कुल धरा कभी यह स्थान आबाद था जो अब वीरान पड़ा है और इस लोकेशन के बेस पर ही आपने एक मुवी कालो भी देखी होगी और जिन्हों ने नहीं देखी तो चलिए बता देते हैं कि आकर यहां ऐसा क्या हुआ था ऐसा माना जाता है कि यहां की निमासियों ने इस थान को रात और रात छोड़ दिया और फिर उन्होंने कभी यहां पर किसी को नहीं देखा ऐसा माना जाता है कि यह स्थान सापित है जबकि इस स्थान का ब्यानक वादवरन अब सिर्व विजिटर को एकसाइटिड करता है कुलतरा की यात्रा अपने जोकीम पर करें जिससे आप केबल दिन के उजाले में ही कर सकते हैं यहां आप सुबह 8 बज़े से लेके साब के 6 बज़ तक खुम सकते हैं और रात होते ही इसके दुआर बंद कर दिये जाते हैं लेकिन हम आपको वहाँ पर जाने के लिए रिकुमेंट नहीं करेंगे तो अगर आप वहाँ पर जाना चाहते हैं तो आप खुद अपने जिस्क पर जा सकते हैं तो चलिए मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में और इस वीडियो को एंड तक देहने के लिए आप सभी का धन्यवाद